Srila Prabhupada की, Hare Krishna Mahamantra की। श्रीला भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर महाराज कहा करते थे कि Hari Naam हमारा जीवन है। तो यानी ये पूरा जीवन Hari Naam है, तो हमारा प्रत्येक दिन Hari Naam के लिए होना चाहिए। तो प्रत्येक दिन को हम मुख्यतः तीन भागों में बांट सकते हैं। पहला भाग जप से पहले का। तो जप से पहले हमें पूर्ण रूप से जप की तैयारी करनी चाहिए। अपनी चेतना को ये बहुत ही महत्वपूर्ण कार्य करने के लिए तैयार करना चाहिए। तो जप करने से पहले हमें सभी गुरुजनों से, आचार्यों से प्रार्थना करनी चाहिए कि उन्होंने जो हमें इतना अनुपम उपहार दिया, मैं उसका पूरा लाभ उठा सकूं। और हमें मनन करना चाहिए मंत्र के अर्थ में मैं क्या कहने जा रहा हूँ, किस चीज़ की प्रार्थना करने जा रहा हूँ। तो केवल इसके बारे में सोचना ही नहीं है, इसको महसूस करने का प्रयास करना है, जिसे वास्तव में ये हमारे की हृदय की इच्छा बने। अगर हम बिना ये तैयारी किए सीधा ही जप शुरू कर देते हैं तो ऑलरेडी चाहे हम सुबह जल्दी भी उठे, हमारा मन बहुत तरह तरह के विचार घूम रहे होते हैं और उन्हीं तरह तरह के विचारों को घूमते हुए हम जप करते हैं तो कुछ भी हम सुनाई सही ढंग से नहीं देगा। तो थोड़ा सा समय लेके ठहराव करके अगर हम जाने कि हम क्यों जप कर रहे हैं और मैं क्या मांगने जा रहा हूँ राधा कृष्ण से कि मुझे अपनी सेवा लें, मुझे आप स्वीकार करें, मुझे अपनी शरण में लें, तो जब ये भाव हम वास्तव में ये हमारी इंटेंशन बन जाएगी तो फिर हम जप शुरू करें। और जो दूसरा फेज़ है जहाँ हम जप कर रहे हैं, जब जप कर रहे हैं तो जो हमने इंटेंशन, जो हमने पहले इरादा बताया कि हम भगवान की सेवा करना चाहता हूँ, उसको और गहराई से हमें मांगना चाहिए, भगवान से प्रार्थना करनी चाहिए। और तीसरा फेज शुरू होता है जब हमने जप कर लिया और जप करके समर्पित किया, तो उसके बाद का फेज जब हम जप नहीं कर रहे हैं। तो पूरा दिन अगर हम रमो तजो रजोगुण और तमोगुण के वातावरण में रहेंगे और एक भोग की वातावरण में भोग की इच्छा से रहेंगे तो निश्चित रूप से अगले दिन हमारे लिए जप करना और कठिन होगा। तो पूरा दिन प्रयास करना चाहिए हम सतोगुण के वातावरण में रहें और सेवा की भावना को अनुकूल करते रहें और मन में भी गलत विचारों को ना लाएं। कलयुग में हालांकि मन के द्वारा पाप करना माफ़ है, लेकिन मन में भी अगर गलत विचार रखेंगे तो धीरे धीरे हमारी चेतना को दूषित करते हैं। इस प्रकार से पूरे दिन को हम तीन भागों में बांट के पूरा दिन हम कृष्णा भावित रहने का प्रयास कर सकते हैं। हरे कृष्ण Mahamantra की जय।